इस वीडियो में हम बात करेंगे Burning in eyes, इसे आम भाषा में आँखों में जलन होना कहते हैं। तो अक्सर किसी सीज़न में या कभी-कभी आँखों में जलन हो जाती है, तो Homeopathy में इसकी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। यदि आप मेडिसिन अपने सिम्टम के अकॉर्डिंग लेते हैं तो आपको बहुत जल्द आराम मिलेगा। तो यहाँ पे हमने सिम्टम वाइज मेडिसिन बताई है, जिस मेडिसिन से आपके सिम्टम मिलते हैं आपको वही मेडिसिन लेनी है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला सिम्टम है ड्यू टू एक्यूट कोल्ड, यानी कि किसी को अचानक से ठंड लग जाए, बर्निंग विद ब्लैंड डिस्चार्ज, और आँखों में जलन हो और काफ़ी मात्रा में आँखों से पानी निकले, तो ऐसी कंडीशन में आपको Allium Cepa 30 मेडिसिन लेनी चाहिए, इससे आपको बहुत जल्द आराम मिलेगा। इसके बाद acrid discharge, restlessness and unquenchable thirst, यानी कि यदि आँखों से निकलने वाले पानी में जलन हो, पेशेंट को बेचैनी हो और उसे बार-बार प्यास लगे, यानी कि हर थोड़ी देर बाद वो एक घुट पानी पिए, तो ऐसी कंडीशन में पेशेंट को Arsenic Album 30 मेडिसिन लेनी चाहिए। इसके बाद with body ache, dullness, thirstlessness, desire to lie quietly, यानी कि शरीर में दर्द हो, सुस्ती रहे और प्यास बहुत कम लगे या बिल्कुल ना लगे और पेशेंट हमेशा लेटा रहे, तो ऐसी कंडीशन में पेशेंट को Gelsemium मेडिसिन लेने से बहुत जल्द आराम मिलता है। इसके बाद रेडनेस एंड बर्निंग, आँख लाल हो और उसमें जलन हो, आईलिड स्वोलन, आपकी आँखों की पलकें सूज जाएं, थ्रोबिंग पेन, यानी कि पेन जो है कभी हो कभी ना हो, यानी कि पल्स के रूप में हो, वर्स आफ्टर लाइंग डाउन, और लेटने पर दर्द बढ़ जाए या आपकी परेशानी बढ़ जाए, तो ऐसी कंडीशन में Belladonna 30 मेडिसिन लेने से बहुत जल्द आराम मिलता है। इसके बाद है burning and swelling of lids, यानी कि आंखों की पलकों में जलन हो और वो सूजी हो और डिस्चार्ज एक्रिड हो, यानी कि निकलने वाला पानी में जलन हो, तो ऐसी कंडीशन में Euphrasia 30 मेडिसिन लेने से बहुत जल्द आराम मिलता है। तो यहाँ पे हमने देखी है Burning in eyes, यानी कि आंखों में जलन की कुछ ऐसी दवाइयाँ जिन्हें लेने से बहुत जल्द आराम मिलता है। बस आपको अपने सिम्टम के अकॉर्डिंग ही मेडिसिन लेनी चाहिए। जिस सिम्टम से आपकी मेडिसिन मिलती है आपको केवल वही मेडिसिन लेनी है, आपको बहुत जल्द आराम मिल जाएगा। धन्यवाद।